आज हम unboxing करने वाले हैं Infinix Note 40 और आपको दिखाएंगे कि इसके बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है, क्योंकि बहुत सारे वीडियो ये है Youtube में जो कि इसके बताते हैं कि इसके साथ आपका मैक चार्जर मिलता है। तो दोस्तों मैक चार्जर नहीं मिलता है, सिंपल एक चार्जर मिलता है और वो भी फास्ट चार्जर नहीं है। और क्योंकि इसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं है तो आपको एक नॉर्मल सा चार्जर 1.5 एम्पेयर का दिखने को मिलेगा और टाइप सी टू USB, मतलब USB to type C आपको केबल मिलता है और एक सिम इजेक्टर टूल्स, और नीचे में एक कवर भी मिलता है, कुछ बुक मिलता है आपको, और कवर आपका फाइबर और हार्ड कवर मिलता है, इसमें सॉफ्ट नहीं है, ये हार्ड है। और पीछे में जैसे कि आपका वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है, इसीलिए एक लोगो दिया हुआ है ताकि आपका जो कवर लगाने के बाद आपका फ़ोन जो है वो चार्ज कर सके। और कंपनी ने एक नया चीज़ दिया है, इसके साथ ग्लास भी दे दिया। तो साइड में ये आपका वॉल्यूम स्विच और पावर स्विच हो गया, इस साइड में आपका जो सिम कार्ड का ट्रे हो गया, और ऊपर में आपका स्पीकर, माइक और एक साउंड सिस्टम JBL का वो लोगो आपको देखने के लिए मिलेगा। और नीचे में आपको स्पीकर, टाइप सी और माइक, ऑडियो जैक नहीं है इसके अंदर। फ़ोन का जो बैटरी है वो 5000 mAh का बैटरी है, और बैक का जो ये ग्लास टाइप है और स्टील कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा है, देखने में बहुत ही अच्छा, बढ़िया और यूनिक फील देगा आपको। और इसका जो रैम रोम है वो 8 GB 256 GB है, जो कि बहुत ही सुपर काम करने वाला है। और इस रेट में रैम ठीक है और रोम भी ठीक है। और इसका जो प्रोसेसर है वो भी सुपर फास्ट है, एकदम काम करने में बहुत ही स्मूथ रहेगा फ़ोन, और लैग वैग नहीं देखने के लिए मिलेगा। और फ़ोन में कुछ एक्स्ट्रा भी फीचर्स ऐड किया है कंपनी ने, जो कि आप AI के थ्रू आप कोई भी फ़ोटो सेट कर सकते हो, AI के थ्रू कोई भी फ़ोटो बना के उसको सेट कर सकते हो। और इसका जो डिस्प्ले क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है, ब्राइटनेस बहुत ही शानदार है, आप दिन के टाइम में भी इजीली यूज़ कर सकते हो। और डिस्प्ले रिफ्रेश रेट 120 Hz का जो डिस्प्ले रिफ्रेश रेट है, सुपर AMOLED display है, तो बहुत ही बढ़िया काम करने वाला है। और कैमरे की बात करें तो कैमरा इसका रियर कैमरा है 108 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल और 2 megapixel, DSLR like picture and great zoom, ये कंपनी का दावा है। लेकिन मेरे हिसाब से कैमरा ठीक ठाक है, उतना बढ़िया भी नहीं है और ख़राब भी नहीं है, जितना है बहुत ही अच्छा है। ये लाइट में है फ़ोटो और लो लाइट में फ़ोटो का क्लियरिटी बहुत ही बढ़िया है। और वीडियो अगर हम करके चेक करें तो वीडियो करने के बाद थोड़ा सा कंपनी ने वो जो सॉफ्टवेयर की मदद से वो अच्छा करके आपको प्रेजेंट करता है। और फ्रंट का कैमरा मेरे को लो लाइट में थोड़ा सा कमती नज़र आया, लेकिन हाईलाइट पे फ़ोन का कैमरा ओके है। और डिस्प्ले देख सकते हो कैमरा का, कैमरा क्वालिटी बढ़िया है। सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद और भी अच्छा हो जाएगा और प्राइस के हिसाब से ओके है, क्योंकि उस प्राइस में आपका जो वायरलेस चार्जर सपोर्ट करना वो बढ़िया बात है। और जैसे कि फुल स्क्रीन डिस्प्ले आपको कुछ ऐसा ट्रांसपेरेंट दिखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो फुल स्क्रीन डिस्प्ले आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी नज़र में आएगा और जूम भी बहुत ही तगड़ा करता है। तो ये फ़ोन 15-16 हज़ार के अंदर बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। और वीडियो को अच्छा लगा तो।